नमस्कार दोस्तों, आप सबों का स्वागत है। 17 फरवरी 2021 द्वितीय पाली और यह सेट नंबर सी है। आप सभी को 80 प्रश्न पूछे गए हैं, जिसमें से कि आपको 40 प्रश्न का सही सही जवाब देना था। तो चलते हैं प्रश्न की ओर और प्रश्न मिलाने के लिए तैयार हो जाइए। जो भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो चलिए, प्रश्न पहला है, आप क्वेश्चन आपके सेट जो भी हो, ए हो, बी हो या जे हो, कुछ भी प्रश्न सेट होगा दोस्तों, उसमें आपका प्रश्न मिलेगा। आप ध्यान से प्रश्न को समझिए और प्रश्न को मिलाइए। तो चलिए, वो धातु के ऑक्साइड होते हैं, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, अम्लीय होते हैं। अगला प्रश्न देखिए आपका है कि कार्बन, कार्बन है, कार्बन क्या है, तो कार्बन है वो धातु, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन सा अस्पृत हाइड्रोकार्बन है, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका option number C, C two H four. अगला प्रश्न देखिए, एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन है, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा option number C, C six H six. अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में कौन अक्रिय गैस है, निम्नलिखित में कौन अक्रिय गैस है, तो हीलियम अक्रिय गैस है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में कौन उपधातु है, निम्नलिखित में कौन उपधातु है, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा option number C, S B. अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न है पौधे में श्वसन होता है, पौधे में श्वसन होता है तो पत्तियों के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। आठ नंबर प्रश्न है, निम्न में स्वपोषी कौन है, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका हरा पौधा, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, जी किस जीव में हीमोग्लोबिन नहीं होता है, किस जीव में हीमोग्लोबिन नहीं होता है, तो मक्खी में हीमोग्लोबिन नहीं होता है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, हीमोग्लोबिन की कमी से कौन सा रोग होता है, हीमोग्लोबिन की कमी से कौन सा रोग होता है, एनीमिया होता है, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए आपका, मनुष्य के आहार नाल में अवशोषी अंग है, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में कौन ट्रिप्सिन एंजाइम का कार्य करता है, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, प्रोटीन का पाचन। अगला प्रश्न देखिए, मुंह मुख गुहा में आहार का कौन सा भाग पाचन होता है, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका हाइड्रोकार्बन, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, ऑक्सीजन का वाहक कौन है, ऑक्सीजन का वाहक कौन है, तो दोस्तों इसमें हीमोग्लोबिन होता है, लेकिन यहाँ आर बी बी सी हो जाएगा। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है आपका, रक्त में शर्करा का स्तर नियंत्रण करता है, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर जो है कि इंसुलिन, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका कौन है? तो मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका होता है तंत्रिका तंत्र, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं दोस्तों। प्रश्न देखिए, निम्न में निम्न में कौन सा पदार्थ लेंस के लिए उपयुक्त नहीं किया जा सकता है? तो लेंस जो है कि पीतल से नहीं बनाया जा सकता है, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही था। प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा प्रकाश के अपवर्तनांक के नियम के लिए नहीं है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर दो। अगला प्रश्न देखिए, किसी वस्तु का प्रतिबिंब आंख के जिस भाग पर बनता है वह है, वह क्या है? रेटिना, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, किसी माध्यम के अपवर्तनांक का मान होता है, तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा इसका। अगला प्रश्न देखिए, एक गोलीय दर्पण की फोकस दूरी प्लस बीस सेंटीमीटर है तो यह यह दर्पण कैसा होगा? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, उत्तल। अगला प्रश्न देखिए, तालाब का जल कम गहरा दिखाई देने का कारण है अपवर्तन, तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, अवतल दर्पण की फोकस दूरी होती है, तो अवतल दर्पण की फोकस दूरी होती है, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, ऋणात्मक। अगला प्रश्न देखिए, किसी अवतल दर्पण की फोकस दूरी एफ और उसकी वक्रता त्रिज्या आर हो तो निम्नलिखित में कौन सा संबंध सही है? तो दोस्तों वक्रता त्रिज्या की क्या आता है? आधी, यानी कि ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, आर बराबर टू एफ। अगला प्रश्न देखिए, न्यूक्लियस शब्द किसके द्वारा दिया गया था? न्यूक्लियस शब्द किसके द्वारा दी गई है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, रॉबर्ट हुक। अगला प्रश्न देखिए, पौधे में भोजन किस रूप में जमा होता है? तो पौधे में भोजन होता है स्टार्च के रूप में, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, प्रसिद्ध पुस्तक द माइक्रोग्राफिया किसके द्वारा लिखी गई थी? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा Robert Hooke, option number D बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, पौधे पौधों और पशुओं की कोशिकाओं का वैज्ञानिक अध्ययन क्या कहलाता है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, ऊतक विज्ञान। अगला प्रश्न देखिए, मानव हृदय घिरा हुआ है, तो मानव हृदय घिरा हुआ है, इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है आपका अगला, बीज दान की ओर पराकरण नलिका की वृद्धि का कारण क्या होता है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, मनुष्य में श्वेत रक्त कोशिकाओं की जीवन काल या अवधि कितना होती है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा बारह से बीस दिन। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है, पीत रस कहाँ से स्रावित होता है? इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आमाशय से। अगला प्रश्न देखिए, एक घोल नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है, घोल का पीएच मान होता है। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ये दो हो सकता है दोस्तों, या आप कमेंट करके बताइएगा, या सात, इसमें थोड़ा हम कंफ्यूज हो गए हैं। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, आप इसका कमेंट जरूर करिएगा। तो प्रश्न है, बेंजीन का अनुसूत्र क्या है? बेंजीन का अनुसूत्र क्या है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर जो है कि सी हो जाएगा, सी सिक्स एच सिक्स। अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न है एथिल एल्कोहल का आई यू पी ए सी नाम क्या है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, एथेनॉल। अगला प्रश्न देखिए, C N H two N निम्नलिखित में किसका सामान्य सूत्र है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा एल्किन, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। लोहे की परमाणु संख्या कितना होता है? तो आप सभी जानते होंगे 26, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। स्टेनलेस स्टील में लोहे एवं कार्बन के अलावा अन्य तत्व होते हैं। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, निकेल एवं क्रोमियम, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। पीतल क्या, पीतल है, पीतल क्या है? पीतल मिश्रण है, मिश्र धातु है, ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित यौगिक में कौन अम्ल है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर जो बी हो जाएगा H two S O four. अगला प्रश्न देखिए, प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम हैं? तो आप सभी जानते हैं कि दो नियम होता है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। अवतल लेंस का आवर्धन होता है, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, तैंतालीस नंबर प्रश्न है, दर्पण का सूत्र है। तो इस प्रश्न का उत्तर आप सभी जानते होंगे कि ऑप्शन नंबर ए होगा one by V plus one by U बराबर one by F, option number A बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, टिंडल प्रभाव प्रदर्शित करता है। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, प्रकाश का प्रकीर्णन। अगला प्रश्न देखिए, कौन सा लेंस हवा में अभिसारी लेंस भी कहलाता है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, उत्तल लेंस। अगला प्रश्न देखिए, उत्तल दर्पण में प्रतिबिंब बनता है। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका वास्तविक, ऑप्शन नंबर ए। माध्यमिक पर, पर, प्रकाशीय माध्यम कितने प्रकार के होते हैं? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर जो है कि चार हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। डायनेमो परिवर्तित करता है, डायनेमो परिवर्तित करता है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है, इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है तो ये हो जाएगा माइनस वन पॉइंट छः गुना दस पे पावर माइनस उन्नीस कूलम्ब, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। खिलौने में किस सेल का उपयोग होता है? खिलौने में किस सेल का उपयोग होता है? तो सूखे सेल का उपयोग होता है, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। कार्य करने की क्षमता को कहते हैं, कार्य करने की क्षमता को कहते हैं ऊर्जा, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। निम्न में से कौन विस्थापन अभिक्रिया का एक उदाहरण है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है।
सिल्वर क्लोराइड का रंग होता है तो श्वेत हो जाएगा। सिल्वर क्लोराइड का रंग होता है श्वेत, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। निम्नलिखित में लवण कौन है? निम्नलिखित में लवण कौन है? तो इस प्रश्न का उत्तर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, एन ए सी एल। तुतिया नीला थोथा का अनुसूत्र होता है तो इस प्रश्न का उत्तर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, सी यू एस फोर। अगला प्रश्न देखिए, गंधक की परमाणु संख्या है, गंधक की परमाणु संख्या कितना होता है? सोलह, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। कौन सी बीमारी श्वसन तंत्र से संबंधित है? तो निमोनिया, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, निमोनिया श्वसन तंत्र के माध्यम से होता है। एंड्रोजन है, एंड्रोजन है तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, नर हार्मोन। रुधिर चाप नियंत्रित होता है, रुधिर चाप नियंत्रित करता है तो यह हो जाएगा एड्रिनल द्वारा, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। एक लिंगीय पादप का उदाहरण है, एक लिंगीय पादप का उदाहरण है पपीता, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, पपीता। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में कौन मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, शुक्रावाहिका। प्रश्न है, द्विखंडन होता है, द्विखंडन होता है तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है दोस्तों, इनमें सभी द्विखंडन होता है, इनमें सभी, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। तिरसठ नंबर प्रश्न है, एस्ट्रोजन स्रावित होता है तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, वृषण से। अगला प्रश्न देखिए, मस्तिष्क, मानव मस्तिष्क का औसत भार होता है तो इस प्रश्न का उत्तर आएगा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, वन पॉइंट फोर के जी। अगला प्रश्न देखिए, इलेक्ट्रॉनिक हीटर की कुंडली बनाने में किस पदार्थ का प्रयोग होता है? तो इस प्रश्न का उत्तर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, नाइक्रोम का। अगला प्रश्न देखिए, एक यूनिट विद्युत ऊर्जा का मान होता है तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल विद्युत फ्यूज। प्रश्न अड़सठ नंबर, विद्युत फ्यूज विद्युत धारा के किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऊष्मीय, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। चलते अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है, वाल्ट मीटर को विद्युत परिपथ में किस क्रम में जोड़ा जाता है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, समांतर क्रम में। अगला प्रश्न देखिए, विद्युत परिपथ में दो बिंदुओं के बीच विभवांतर मापने के लिए प्रयुक्त होता है तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा volt meter, option number B बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, जल विद्युत संयंत्र किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, स्थित ऊर्जा में। अगला प्रश्न देखिए, विद्युत बल्ब में कौन सी गैस भरी जाती है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, निकर्षीय गैस भरी जाती है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन प्राकृतिक सूचक है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा हल्दी, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, बॉन्ड ओ एच अभिक्रियाशील मूल वाले यौगिक का नाम क्या है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, एल्कोहल। अगला प्रश्न देखिए पचहत्तर नंबर, कैल्शियम कार्बोडाइट जल के साथ अभिक्रिया करके देता है। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा एथेन, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। तो अगला प्रश्न देखिए, ओजोन के एक अणु में ऑक्सीजन के परमाणुओं की संख्या होती है, तो यह होता है तीन, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहने वाली धातु, तो पारा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, सरलतम हाइड्रोकार्बन है, सरलतम हाइड्रोकार्बन है, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, मीथेन। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में कौन क्षारीय ऑक्साइड है? निम्नलिखित में कौन क्षारीय ऑक्साइड है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, एन ए टू ओ। अगला प्रश्न देखिए लास्ट, बेकिंग सोडा एक मिश्रण है, बेकिंग सोडा एक मिश्रण है, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। तो दोस्तों जो भी अगर त्रुटि हुआ हो उसके लिए हमें माफी कर दीजिए, माफ कर दीजिएगा। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, कुछ तकनीकी कुछ कारण के कारण दोस्तों थोड़ा गड़बड़ गया, लेकिन जो भी प्रश्न मिलाए हैं दोस्तों वह सभी प्रश्न बिल्कुल सही है। तो आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी दबा दें। जय हिंद, जय भारत।